गुड नाइट कैसे हैं आप सभी आशक रहती हूं कि हमारे जोगी भाई बहन है सभी बहुत अच्छे हों तो आज मैं क्या क्या बना रही हूं किसके लिए वीडियो में बना रहे हैं जो नाइब भाई बहन है चैनल को सप्राइब करना जो पुराने हैं कोई टैक्स को पैसा सबसे पहले मैं बना रही हूं फीर खाना बहुत ही हो लेकिन मेठा नहीं तो जरूरी होना चाहिए तो बस यहाँ पर मैंने देशी घी में चावल को भुणा लाइची डाल करके उसके बाद भुन गानी के बाद फिर मैंने चावल को लूट में डाल करके इससे क्या होता है ना खीर बहुत संदापन आ जाता है और बहुत बिक्रिस्टी बनता है तो बस यहाँ पर मैंने तो यहां पर ये देखें परोडा है तो काकोडा जो भी आप लोग बोलते हुँ हमारे गळर में इधर हमारे तरब परोडा बोलते हैं इसको अच्छे से धूच करके वाश कर लिया है अब इसको मैं अच्छे से काट रही हूँ तो इसको भी बनाऊंगी साथ ही साथ क्योंकि बहुत ही टेस्टी सब्ची होती है, बहुत ही इस समय सीजनली है, इसको खाना भी चाहिए, सहत के लिए बहुत ही अच्छी होती है, जरूर आप सभी खाना, तो बस मैं इसके उपर नीचे के भाग को काट रही हूँ, काटने के बाद इसको जो है, फिर मैं पतले-पतले बस यहां पर देखें मेरी खीर बन करके रेडी हो गई है, गाडी हो गई है, मैंने चिनी डाल दिया, किनी कमी डाला क्योंकि आजकल लोग मीठा बहुत कम पसंद करते हैं उसके बाद यहां पे मैंने कुछ ड्राइफ फूट्स काट लिया था काजू बदाम किसमेस और यह मखाना तो यहां पर यह देखे मैंने डाल दिया मेरी खीर बनके रेडी हो गई है तो चलिए इसको अब ह किनारे रख देंगे और अब चौकेंगे हम चौलाई तो चौलाई के लिए हमने लेसुन और मिर्चा को छील काट लिया है तो बने रही है वीडियो में हम कैसे चौलाई चौकेंगे तो जरूर देखेगा और इस समय चौलाई भी आ रही है तो जरूर खाना चाहिए जो है तो यहां प हमने चीनी लास्ट में डाली है. क्योंकि यदी हम पहले डाल देते हैं तो खीर को पतला कर देता. इसलिए हम चीनी को लास्ट में डालते हैं और चीनी वैसे भी गरम है दो तो गल जायेगी. तो बस यहां पर खीर मेरी बन OKAR में मेरा जब यह लाल हो जाएगा तभी मैं फिर डालों दिए है तो बने रहना वीडियो में तो यहां पर ही देखे मैंने चौलाई को प्रिकत कर लिया है और उसके बार चौलाई डाले लिए तो यह सब खाना ना सचने भले चाहिए स्वाद इसमें आपको तेल मकाले वाली ना मिले लेकिं सहट को यह होता है तो खाने भी चाहिए तो खाने भी चाहिए प्रोडाख को प्रोडा को कट रही हूं यहां पर मेरा परोडा भी कट newborn कर लिया है उसके लिए मैंने तयारी कर ली है मिर्चा प्रेशू प्रका प्याज भी ले लिया है यहाँ पर यह देखे मेरी चौराई जो है बिल्कुल बन के रेडी होने वाली है इसको मुझे थोड़ा का संद होाना है तो इसको मैं अच्छी तरीके से तेज आच में बाद में तेज आच में मैं इसको अच्छे से वो कर लूगी तो यहाँ पर देखे मेरी चौराई भी बन कर गए है रेडी हो चुकी है और यहाँ पर मेरा खीर भी बन के रेडी हो गया है तो अब मेरी बनानू की बारी आगे रायता तो जी हाँ अब मैं रायता भी बना रही हूँ भूंदी का तो यहाँ पर मैंने दही को ले लिया है और इसको मैंने इसमें भूंदी डाल दिया है ताकि भूंदी थोड़ी देर भीग जाए भीग जाएगा तब इसमें मैं डालूँगी मसाला आज तो बहुत ही लजी लजी इस खाना बनने वाला है वीडियो में बने रहना पसंद आए तो लाइक जरूर देना और शेयर कमेंट करना सब्क्राइब करना तो यहां पर अब मैं इसमें डालूंगी मसाला यह है जीरा पौडर और थोड़ा सा डालूंगी इसमें वही जो र अञें टव्का कर जयरा निटे आध तो बस यहां पर हमारा रायता भी बनकर के रेड हो गया है और बहुत ही टेस्टी था रायता मैं पहले से बता दे रही हूं क्योंकि मैंने खाया था इस वज़े से तो टेस्ट किया था किसमे नमक वगएरा कैसे है तो बस यहां पर यह देखे मेरा रायता बन करके रेडी हो गया है और यह काला नमक तो मैं थोड़ा सा काला नमक भी डाल रही हूं क्योंकि काला नमक करें तो अब हमारी बारी आ गई है परोडा की छोपने की यहां पर यह देखें किस तरह बना रही है जरूर आप लोग देखना यहां पर मैंने ले लिया है मिक्स दाल पांस तरी की दाल है तो यहां पर मैं साथो साथ अपने लिए चाय भी चड़ा दी हूँ भाई चाय पीना जरूरी है, शरीर में एनरजी भी लाना जरूरी है, है न चाय के बगर तो मैं कोई काम नहीं कर पाती है, तो यहां पर यह देखे मैंने परोडा को फ्राई कर लिया है, उसके बाद यह यहां पर मैंने एक प्याज भी कट कर लिया था तो प्याज को अच्छे से भूनेंगी आप प्याज खाते हो तो डाल देना में प्याज खाते हो तो इसके भी कर सकते हो दाले है प्याज दाला है और यहां पर इसको अच्छे से भूनेंगी प्याज के बहुत ज्यादा लाल नहीं करना है हल्का ही लाल करना है तो बस भाई हो गया है, अब मैं इसमें डाल गई है अपना परणा, जो मैंने चाई ठूडा सथिया है, तो बस इसको अच्छी तरीचे से नूट परभी लिए, मिला दोगी काओ अच्छी से नूट अपरणा, चावल लास्ट में बनाऊंगी गड़कि गरम गरम रहे है न, य तो मैंने थंदा वहाजा तो मजहाँ आएगा तो यहाँ तो धूड़ी पर मैंने डाल दिया है तो घूड़ी । डाला शहीछ दालेंगी तो घूड़ा सा घर्म मुसाला जरूर डालेंगी, तो जहीए पिक पना तो टालेंगी on teacher a तो यहां पर मैंने डाल दिया है जो है उसको मैंने डीमे आज में रख दिया पकने के लिए तो आब यहां पर मैं बना रही हूं अपनी पंचमेल डाल उसको मैंने भीगा कर दिया है मैंने डाला देशी गी में जीरा डाला प्याज डाला और खड़ा लाल मिर्ट्य डाला लेसुन डाला अध्रक डाला सारा कुछा इसको अच्छी तरीके से मैं भूलेंगी और यह तमातर भी डाला धाई पंचमील डाल बन रही है तो थोड़ा तो इसकी इसकार चक्षपा होना जाए तो दहां यहां पर देखे मेरा परोडा बन के रेड़ी है कैसा बना है देख लीजे बहुत अच्छा लग रहा है ना जी हां खाने में भी बहुत टेस्टी था यहां पर मेरा पंचमील डाल भी मैंने चौक दिया है पकराई है दीमे आज में यहां देखे रायता बन चावल बन गया चौलाई परोडा खीर और यहां पर यह देखे मेरी दाल भी बन के रेड़ी हो गई है बन गया ना टेस्टी टेस्टी खाना कैसा बना है जरूर बताना भाई सच्च में बहुत ही अच्छा खाना टेस्टी बना हुआ है बस मुझे अब रोटी बनाना है गर बहुत पसंद आई थी, खीर भी बहुत पसंद आया. यहीं के लिए खानापीना बना हुआ था, तो बहुत पस दोटें डानाई था, हीं खीर बना होचा केरा था, वालया झाया की सबसे चावले मुटा, कीठी और शीन करें और को को व्याहि精त करें, कभी गस्नी कृत हुए हम आताया है, यहीं बहुत आए पादू पिलेगाद कर यहीं लगाए हैं। मतलब इस मारे आपन फूना नोकरी में हैं। बेड़ लगेंगे लेकिन इस बार भगवान बारिशी नहीं कर रहे हैं देखे इस बार क्या होता है कई जगों पे तो सुखा भी पड़ गया है बारिशी नहीं हो रही है पूरा असाड चला गया आधा सावन बीत गया क्या बारिश होगी देखे क्या होता है और बाहर बाहर लेकिन वहां बारी सोने का कोई मतलब नहीं, जहां पर खेती बारी है वहां बारी सो तो अच्छा भी है, मौसम बनाता है फिर धूप करता है, बारी सोती छीटे मार के चली जाती है, और उमस जब धूप निकल जाती है तितनी ज़्यादा उमस रहती कि बिल्कुल और यही सब बिमारिया फैल रही है, इधर हमारे लावा साइड में वाइरल फीवर, आखी का रोग, मलेरिया यह सब इतना फैला हुआ है, कि हर घर में एक पीडित से जरूर मिलेगा, तो इसलिए आप लोग बदलते मौसम में, इधर के जो भी हों, बहुत ध्यान दीजे अपना जो है, तो हमारी यह वीडियो कैसी लगी, तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा, और कोई टैक्स, कोई पैसा नहीं, लाइक जरूर दीजेगा, जो नए भाइबैन है, मेरे चैनल को सब्क्राइब करिएगा, और जो भाइबैन मेरे वीडियो को देखते हैं, उनको तह दिल स बहुत बहुत धन्यवाद, और फुल वाज करके देखें, अच्छी लगे तो फुल वाज करके देखें, कोई प्रेसराइज नहीं है, कि आप लोग मेरे वीडियो को देखें ही, तो चलिए ठीक है रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट ब्लॉग में फिर मिलते ह के लिए, बाइ-बाइ